आप किसी भी यूरोपियन कंट्री में जाना चाहते हैं शेंगेन वीज़ा लेके, तो यूरोपियन कंट्री आपको फ्रेश वीज़ा नहीं देती है, बहुत कम चांस होते हैं आपके फ्रेश वीज़ा लग जाए। तो इसके लिए आपकी ट्रैवल हिस्ट्री होना ज़रूरी है। अब ट्रैवल हिस्ट्री के लिए आप बहुत सी ऐसी कंट्री हैं जो फ्रेश वीज़ा देती है, जैसे दुबई आप घूम के आए, या फिर आप china घूम के आए, या फिर आप thiland घूम आए। तो ऐसी कुछ कंट्रियां हैं जिनमें आप फ्रेश वीज़ा इजीली मिल जाता है और उनमें आप आपका बहुत कम खर्चे में और आप घूम के आ सकते हैं। तो इन कंट्रियों में आप पहले घूम लें, दो तीन दिन के लिए घूम लें बेशक, उसके बाद आप अपना वीज़ा लगाएं। आप अमेरिका जाना चाहेंगे तो अभी आपका फ्रेश वीज़ा नहीं लगेगा, बहुत कम चांस होते हैं। canada, जापान, फ्रांस, तो ऐसी कंट्रियों में आप जाएंगे तो आपके फ्रेश वीज़ा लगने के चांस कम होते हैं। और यूरोपियन कंट्री में जाएंगे तो उसमें तो बिल्कुल कम हो जाते हैं, क्योंकि वो शेंगेन वीज़ा अगर आपको लेना होगा तो शेंगेन वीज़े में एक एक वीज़ा लेके आप अट्ठाईस कंट्री को विजिट कर सकते हैं europe की। तो उसमें आप फ्रेश वीज़े की बजाय अगर ट्रैवल हिस्ट्री के साथ अपना वीज़ा लगाएंगे शेंगेन वीज़ा, तो आपका इजीली लग जाएगा। इसके लिए आप ट्रैवल हिस्ट्री बनाएं। नमस्कार, मेरा नाम Pawan Kakoria और आप देख रहे हैं think of Kakoria. मैं एजुकेशन, मोटिवेशनल और नॉलेज के लिए वीडियो लेके आता रहता हूँ। अगर आपकी ट्रैवल हिस्ट्री है तो आपका वीज़ा डेफिनेटली लग जाएगा। अगर आपकी कहीं पे भी अदर कंट्री में ट्रैवल हिस्ट्री नहीं है, फ्रेश वीज़ा है, तो भी चांस बनते हैं, ऐसी बात नहीं है वीज़े नहीं लगते, फ्रेश वीज़े भी बहुत ज़्यादा लगते हैं। अगर आपका ट्रैवल हिस्ट्री है तो आपका डेफिनेटली लग जाएगा, श्योरली लग जाएगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। ये आप मान लें कि आपका वीज़ा लग जाएगा। अब बात आती है ट्रैवल हिस्ट्री की। ट्रैवल हिस्ट्री अगर आप अपनी बनाना चाहते हैं, अगर किसी बंदे की ट्रैवल हिस्ट्री नहीं है, जिसकी है वो तो लग ही गया समझो उसका वीज़ा। अब जिसकी ट्रैवल हिस्ट्री नहीं है और उसने वीज़ा लगवाया और वो नहीं लगा, या फिर वो पहले ही अपनी ट्रैवल हिस्ट्री बनाना चाहता है, फिर एक बार रिस्क लेना चाहता है कि ऐसा ना हो मेरा वीज़ा कैंसिल हो जाए, फिर मैं दोबारा लगाऊं तो फिर मेरे को कहीं दिक्कत ना आए, तो अपनी वो पहले ट्रैवल हिस्ट्री बनाना चाहता है, तो उसके लिए और मेरा आपसे सजेशन है, वाकई में जिसकी अगर ट्रैवल हिस्ट्री है उसका हंड्रेड परसेंट वीज़ा लग जाता है। तो आप अपनी ट्रैवल हिस्ट्री बनाना चाहते हो, कुछ ज़्यादा खर्च नहीं आता। अगर आप किसी एजेंट के थ्रू अगर malta जाने की कोशिश करेंगे, वो भी आपसे दो लाख डेढ़ लाख रुपए ले लेगा, एक लाख से नीचे तो कोई नहीं लेता। तो ऐसा फ़ायदा क्या, इससे अच्छा आप अपना बैकअप तैयार करें ना, आपको ज़रूरत ही नहीं पड़े किसी एजेंट की। आप अपनी ट्रैवल हिस्ट्री बना सकते हैं, मात्र पंद्रह बीस हज़ार में आप दुबई घूम के आ सकते हैं दो तीन दिन के लिए। और उसके अलावा आप मलेशिया घूम के आ सकते हैं, उसमें भी यही पंद्रह बीस हज़ार रुपये से ज़्यादा नहीं हो आएगा आपका खर्चा। आप thiland घूम के आ सकते हैं, वो भी पंद्रह बीस हज़ार के अंदर ही आप घूम के आ सकते हैं। तो ऐसी आप एक या दो कंट्री भी अगर घूम के आ सकते हैं तो आपकी ट्रैवल हिस्ट्री हो जाएगी। और ट्रैवल हिस्ट्री होने के बाद आपका वीज़ा इजीली लग जाएगा, क्योंकि आपके पास सारे डॉक्यूमेंट्स रेडी हैं, जो जो मैंने बताए हैं वो आप डॉक्यूमेंट्स रेडी कर लें, अभी से आप तैयारी कर दें आपकी, तब तक आप एक दो ऐसी कंट्री घूम लें, उसके बाद आपकी ट्रैवल हिस्ट्री भी हो जाएगी, आपकी आईटीआर भी तीन साल की कंप्लीट हो जाएंगी और आप डेफिनेटली माल्टा या किसी भी यूरोपियन कंट्री में जाके आप जॉब कर सकते हैं। visitor visa से job work visa में कैसे कन्वर्ट कराएंगे ये हम अगली वीडियो में आपको बताएंगे कि आगे का प्रोसेस क्या है। अगली वीडियो का इंतज़ार करें, ज़रूर आपको बताएंगे जिससे आप visitor visa या टूरिस्ट वीजा को वर्क वीजा में कन्वर्ट कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।